दंगा फैलाने की जिम्मेदारी कपिर मिसर जैसे लोगों की है बारी पठान जैसे लोगों की है दंगा फैलाने की जिम्मेदारी हमारी नहीं है हमने कभी इसना की हरकत ना करी है ना कर सकते हैं हमने हमेशा से भाई चारे का पैगाम दिया है अमन कैमेटी चला के लोग अमन सा काम किया है यह पुराना रिकॉर्ड हमारा उठाकर देख लीजिए उस दिन भी मैंने दंगे को रोकने कहीं काम किया है क्योंकि उस वहां पर जो बिल्लिंग है जो च्छत है वो सिफ मेरी ही एक बिल्लिंग ऐसी है जहां पर लोग उपर चड़ सकते थे और साइडों में जो सा लेकि गेट को रोका लेकि टोड़के लोग अंदर चले गए उपर चड़ गे और फिर मुझे खुद डंडा लेकर वहां से दो तना के काम करने पड़े एक तो कोई अंदर ना जा पाई और जितना मुझसे हो चुका वहां से बापस उनको नीचे बेजा उपर से उतारा और इसी बीच क्योंकि बहुत जादा अफरत अफरी थी साइड़ों मा आग लगे वी थी मेरी पत्नी ने भी खुद वहां पानी लेकर बाल्टियों में पाइप लगवा के हुआ साइड में पार्किंग बुझा है उस तरफ लेफ्ट साइड में पी जो हमारे हिंदू भाईयों पुलिस फोर्स के साथ इस्थानियों लोगों के साथ मिलके पुरी बिल्डिंग की पुरी मकान की चत्की फ्लेट की तलासी कराके उनके हैंड ओबर करके हमें वहां से खुद दिल्ली पुलिस ने हटा दिया था इस सारी चीजे जो आप बता रहे हैं और जो ये जो सुबह को वहाँ गारिया निकालने गए थे जो ऐस चेखर जब बहुत पकरती है और जारी जो चीजे फैटा की अट्री पत्तिनी ती इसके बाद हमें नहीं गहीं आप पुल्स की मस्योद्गी में उनके सामनें चैक होगे गया थे वहां पे ने हगजजा था कल साम 4 बे तक भी महाँ पुलिस का कबज़ा था जैसी मुझे सूचना मुली के पुलिस फोर्स यहां से धीरी धीरी कम होती जा रही है तब भी मैंने लगाता जो है स्वान नमबर पर कॉल गया जो कनेक्ट नहीं हुआ उसके बाद जो मेरे पास मिश्टा अलोग जी जॉइंट सीपी है उनक जो नुकसान है जिसमें करोनों का माल मशीन अलगी है वो सब जल जाएगा दिल्ली पुलिस वहाँ से मुझे सामने ही वहाँ से निकले उसके बाद ये सब कैसे हुआ कैसे नहीं हुआ ये तो वही बताएंगे जांस के बाद मालू पड़ागा मैं ये कहरा चाता हूँ को मैं जो सदमा लगा है उसमें मैं सामिल हूँ और मैं चाहता हूँ कि इसको नियाय मिलना चाहिए इसके लिए मुझे जयोगी सहयोग देना होगा मैं दोगा देखिए अंकित का परिबाद इसमक्त दुखी है बहुत बड़ी घटना ये हुई है वो आरोप लगा सकते हैं लेकिन इन लोगों के बयान बाजी से ही इस दिल्ली के अंदर ये टेस्ट बाइस तरह के बाद में यहां पर हिंसा बढ़की है अगर बात करते हो प्रोटेस की तो प्रोटेस को चलते हुए दो महीं से जादे हो चुके हैं लेकि जब से इन दो लोगों ने बयान बाजी करी है तफ मुझे लगातार बात्चेत की उन्होंने वहां मेहनत करके फोर्च बिजबाई उसके बाद ही हुआ मामला साथ आठ बर एक बार सांत हुआ और दो तीन गंटे लगातार मैं फिरक कर रहा हूं कि दिल्ली पुलिस का अला अधिकारी के सीनियर अफसर है हमारे एके सिंगा साब पहले भी हैं टीचीपी साब रह चुके हैं उनकी निगरानी में इस्थानी लोगों के साथ मिलके पूरे मकान की पूरी च्छत की पुरी बिडिनी की जो घर मेरा है जो फ्लैट है जिसमें मैं परिभागा साथ रहता हूं उसकी चाबी मेरी पतनी लेके चलीए थी उसका भी